आज के दिन इस मंत्र को जपिए, क्योंकि आज है गायत्री जयंती और आज तो आपको और आपके घर को गायत्री माँ की कृपा जरूर मिलनी चाहिए, तभी आपका कल्याण होगा, आपके परिवार का कल्याण होगा। आज मैं आपको गायत्री मंत्र के छह अचूक उपाय बताऊंगी। रुपया, पैसा, शादी, नौकरी, दुश्मन, किसी भी तरीके का संकट दूर होगा। आज आपको गायत्री मंत्र ठीक से जपने का तरीका भी बताऊंगी। आपको सही तरीका पता चल जाएगा तो मां की कृपा जरूर मिलेगी। और फैशन की बात भी करेंगे, आपको गर्मी में प्लाजो का फैशन दिखाएंगे, ये भी आपके लिए फायदे की ही जानकारी होगी। आज का पहला महा उपाय क्या है ये जान लेते हैं। क्या दिल की बीमारी से परेशान हैं आप? ऐसे में हार्ट अटैक तक सिचुएशन हार्ट अटैक तक पहुंच चुकी है, तो आप एक पांच मुखी रुद्राक्ष, एक लाल रंग का हकीक का पत्थर, सात लाब साबुत मतलब सेवन आपको साबुत डंठल वाली लाल मिर्च लेनी है, सूखी होनी चाहिए। आधा गज लाल कपड़े में रखकर बीमार इंसान के ऊपर 21 बार उसार कर इसको पानी वाली जगह के पास छोड़ दें। ध्यान रहे पानी को पोल्यूट ना करें और इलाज कराते रहें, डॉक्टर को दिखाते रहें, साथ में ही उपाय कर सकते हैं। आज गायत्री जयंती है, आपको अब तक पूजा कर लेनी चाहिए थी, लेकिन अगर आपने अब तक पूजा नहीं की तो फटाफट कर लीजिए। गायत्री माँ को प्रसन्न करने का मौका अभी भी बाकी है। आपको कैसे पूजा करनी है वो मैं बता देती हूँ। माँ गायत्री के सामने व्रत और पूजा का संकल्प लें। माँ गायत्री की मूर्ति या चित्र को स्थापित करके उनकी विधि विधान के साथ पूजा करना चाहिए। माँ गायत्री पंचमुखी हैं, जो आपकी आत्मा में पूरी तरह से हैं। माँ गायत्री की पूजा प्राण स्वरूप में करें। माँ गायत्री की कृपा से व्रती के जीवन की सारी प्रॉब्लम, सारे विघ्न दूर हो जाते हैं। आपको आज कौन सा मंत्र जपना है ये बताने की जरूरत नहीं है, आपको तो पता ही है। आपको गायत्री मंत्र का पाठ करना है। वैसे जो ज्यादातर दर्शकों को पता होगा, लेकिन अगर आपको नहीं पता तो सबसे पहले गायत्री मंत्र जान लीजिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। गायत्री मंत्र को वेदों में सबसे सर्वश्रेष्ठ यानी कि सबसे ज्यादा सुपीरियर मंत्र बताया गया है। इस मंत्र का जाप के लिए तीन समय बताए गए हैं। पहला समय सुबह का सूर्योदय से थोड़ी देर पहले, जिसको हम अमृत वेला भी कहते हैं, सनराइज से पहले का टाइम। इस समय मंत्र जाप शुरू किया जाना चाहिए। जाप सूर्योदय के बाद तक करना चाहिए।
मंत्र जाप के लिए सेकंड बेस्ट समय है दोपहर का, जैसे अभी दोपहर ही है, यही समय है। दोपहर में भी इस मंत्र का जाप किया जाता है। इसके बाद तीसरा समय है शाम को सूर्यास्त के कुछ देर पहले का, यानी कि सनसेट से पहले का। जब मंत्र शुरू करें तब सूर्यास्त ना हो और सूर्यास्त के कुछ देर बाद तक जाप करना चाहिए। इन तीन टाइम के अलावा अगर गायत्री मंत्र का जाप करना हो तो मौन रहकर या मन में जाप करना चाहिए। मंत्र जाप अधिक तेज आवाज में नहीं करना चाहिए। गायत्री मंत्र जपने का तरीका तो मैंने आपको बताया, लेकिन गायत्री मंत्र आपको लाभ क्या देता है ये भी जान लीजिए। वैसे तो लाभ ही लाभ होते हैं, लेकिन मैं आपको छह बड़े लाभ बताने जा रही हूँ जो आपकी जिंदगी में कहीं ना कहीं जरूर जुड़े होंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स की बात कर लेते हैं। गायत्री मंत्र का जाप सभी के लिए उपयोगी है, लेकिन विद्यार्थियों के लिए तो ये मंत्र बहुत ही लाभदायक है। रोजाना इस मंत्र की 108 बार जाप करने से स्टूडेंट्स को सभी तरीके की पढ़ाई लिखाई आसानी से समझ में आ जाती है। स्टूडेंट्स का पढ़ने में अगर मन नहीं लगता है, याद किया हुआ भूल जाते हैं, जल्दी से याद नहीं होता है, अगर ऐसी कोई भी समस्या है तो सब दूर हो जाती है। अगर गरीबी दूर नहीं हो रही है तो गायत्री मंत्र आपके काम का है। जी हाँ, कारोबार हो, नौकरी हो या फिर घर में पैसे की कमी हो, आमदनी कम है, खर्च ज्यादा है, गायत्री मंत्र का जाप काफी फायदा पहुंचाता है। शुक्रवार को पीले कपड़े पहनकर हाथी पर विराजमान गायत्री माता का ध्यान करें। गायत्री मंत्र के आगे और पीछे आपको श्री संपुट लगाकर जप करना है, इससे दरिद्रता का नाश होता है। इसके साथ ही रविवार को व्रत किया जाए तो ज्यादा लाभ होता है। अब संतान की बात कर लेते हैं। अगर संतान नहीं है या संतान से ही समस्या है, फिर संतान को कोई समस्या है, इनमें से कोई भी ऑप्शन है, तो आपको क्या करना चाहिए? माता पिता को या फिर पति पत्नी को, जिनको बेबी का इंतजार है, एक साथ सफेद कपड़े धारण करने चाहिए, व्हाइट क्लोथ्स पहनने चाहिए और यों बीज मंत्र का संपुट लगाकर गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए। लेकिन अगर दिक्कत है तो मेडिकल से रिलेटेड इश्यूज हैं तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं, साथ में ये उपाय कीजिए। अब बात करते हैं उनकी जो आपको सोने नहीं देते। जी हाँ, आपके दुश्मनों की बात कर रही हूं। अगर आपके दुश्मन लगातार आपके खिलाफ कोई ना कोई साजिश रच रहे हैं तो रोज आपको क्या करना है, आपको बेसिकली ट्यूसडे से, अमावस्या से या संडे से ही काम शुरू करना है। लाल कपड़े पहनकर माता दुर्गा का ध्यान करते हुए गायत्री मंत्र के आगे और पीछे गायत्री मंत्र की स्टार्टिंग और एंड में क्लीन बीज मंत्र का तीन बार संपुट लगाकर 108 बार जाप करना है। इससे शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है। लेकिन अगर आपके साथ सच है तभी आपके फायदा होगा, अगर आप झूठे हैं या आप गिल्टी हैं तो फायदा नहीं होगा। ध्यान रखिए, किसी का नुकसान नहीं होता, नुकसान आपका खुद का होता है। तो अपने बचाव के लिए आप कोई भी चीज कर सकते हैं, लेकिन किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए बिल्कुल नहीं। अब जिनकी शादी नहीं हो रही है वो ह्रीम बीज मंत्र का संपुट लगाकर 108 बार जाप करें। शादी के काम में आने वाली सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं, आपकी शादी भी जल्द हो जाती है। अब एक और जरूरी इश्यू होता है बीमारी। अगर बीमारी है तो आपको कैसे लाभ होगा? किसी भी शुभ मुहूर्त में एक कांसे के बर्तन में साफ जल भरकर रख लें। उसके सामने लाल आसन पर बैठकर गायत्री मंत्र के साथ एंग ह्रीं क्लीं का संपुट लगाकर गायत्री मंत्र का जाप करें। जप के बाद जल से भरे बर्तन का सेवन करने से बड़ी से बड़ी बीमारी भी दूर होने के योग बनते हैं। लेकिन डॉक्टर को दिखाते रहें, इलाज कराने के साथ साथ ये उपाय कीजिए। गायत्री मंत्र के जाप से और भी कुछ फायदे हैं, आइए आपको वो भी बताती हूँ। किसी भी शुभ मुहूर्त में दूध, दही, घी और शहद को मिलाकर 1000 गायत्री मंत्रों के साथ हवन करने से सेहत अच्छी बनी रहती है। इसमें समिधाएं पीपल की होनी चाहिए। गायत्री मंत्र के साथ नारियल का भरा और घी का हवन करने से दुश्मनों की साजिश नाकाम होती है। नारियल के भूरे में अगर शहद का प्रयोग किया जाए तो सौभाग्य में वृद्धि होती है। गायत्री मंत्र का जाप करने का सही तरीका भी आपको मालूम होना चाहिए। आपको गायत्री मंत्र जपने समय कुछ सावधानियां, कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए। कौन सी है वो सावधानियां, आपको बता रही हूं। गायत्री मंत्र जाप किसी गुरु के मार्गदर्शन में करना चाहिए। गायत्री मंत्र के लिए स्नान के साथ मन और आचरण पवित्र रखें, लेकिन सेहत ठीक ना होने पर या किसी अन्य वजह से अगर ना नहा पाएं तो आप किसी गीले कपड़ों से तने, मतलब अपने आप को स्पॉन्ज कर लीजिए गीले कपड़े से। साफ और सूती कपड़े पहनिए। कुश या चटाई के आसन को बिछाइए। तुलसी या चंदन की माला का उपयोग कीजिए। ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि अर्ली सुबह, अर्ली मॉर्निंग, लगभग दो घंटे पहले, सनराइज से दो घंटे पहले ईस्ट डायरेक्शन की ओर मुख करके गायत्री मंत्र का जाप करें। शाम के समय सूर्यास्त के एक घंटे के अंदर, मतलब सूर्यास्त से एक घंटे पहले आपको जाप करना चाहिए। शाम को पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके आपको जाप करना चाहिए। इस मंत्र का मानसिक जाप किसी भी समय किया जा सकता है। किसी वजह से जाप में बाधा आने पर हाथ पैर धोकर फिर से जाप कर सकते हैं। बाकी मंत्र जाप की संख्या थोड़ी सी ज्यादा पूरी करें। साथ ही एक से अधिक माला का जाप करके बाधा के दोष को मिटाइए।
गायत्री मंत्र जाप करने वाले को खान पान शुद्ध और पवित्र रखना चाहिए, लेकिन जिन लोगों का सात्विक खान पान नहीं है वो भी गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस मंत्र के अंदर ऐसे असर हैं जो जो लोग अगर सात्विक नहीं हैं तो जल्दी बन जाते हैं। अब दूसरा महा उपाय जानने का वक्त आ गया है। क्या समाज में सम्मान घट गया है? सफेद आंकड़े को छाया में सुखा लें, इसके बाद गाय के दूध में मिलाकर पीस लें, इसका तिलक रोज लगाया करें। ऐसा करने पर आपको कुछ ना कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी जिससे आपका मान सम्मान बढ़ेगा। चलिए अब जरा गर्मी की बात कर लेते हैं। आपको गर्मी में लेटेस्ट फैशन दिखाने का वक्त आ गया है। चलते हैं बेबी के पास।
Family Guru, आज मैं दर्शकों को समर सीजन के लेटेस्ट फैशन के बारे में बताने जा रही हूँ। आपको पता है इन दिनों प्लाजो बहुत इन है और प्लाजो आपको कंफर्टेबल तो रखते ही हैं, साथ ही कूल लुक भी देते हैं।
समर सीज़न है और ऐसे में हम सब चाहते हैं कि हम बहुत कंफर्टेबल अटायर में रहें, साथ ही साथ ऐसे कपड़े जो बहुत सुंदर भी दिखें, आपको सूट भी करें। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि समर सीज़न में प्लाजोज़ का कितना ट्रेंड है और साथ ही साथ इसके कौन से डिज़ाइंस सबसे ज़्यादा इन हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट तरह के प्लाजोज़ हैं। मैं आज प्लाजोज़ की ही शॉपिंग करने निकली हूँ और अभी भी मैं एक प्लाजो ही मैंने कैरी किया हुआ है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि समर सीज़न है और ऐसे में लगता है कि कुछ ऐसा पहना जाए जो कंफर्टेबल भी लगे और ट्रेंडी भी। और क्या कुछ प्लाजोज़ के डिज़ाइन हैं, क्या कुछ इनमें अलग-अलग रेंज अवेलेबल है। यहाँ पर हमारे साथ हैं बात करने के लिए the very famous fashion designer Anuradha Brahmam. Anuradha, welcome to India News.
Hello hello, how are you?
Good, very good. And shopping करने के लिए निकली हूँ, लोगों को भी हम लोग बताना चाहते हैं कि प्लाजोज़ में क्या कुछ ट्रेंडी है। सो प्लाजोज़ के बारे में बताइए, कौन-कौन से अभी डिज़ाइंस इन हैं?
एक तो है जॉर्जेट जिसमें हमने ब्लॉक प्रिंट किया हुआ है और ये ट्रांस हल्का सा ट्रांसपेरेंट है, इसीलिए लाइनिंग डाला है, बट बहुत ही सॉफ्ट लाइनिंग है और गर्मी के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है। और इसमें एक फ्लो है और इसको मोटापा भी छिपाता है और आपको स्लिम सिलुएट देता है। ये है हमारा मलमल के ऊपर, सॉफ्ट कॉटन के ऊपर हमने डिस्चार्ज प्रिंट किया हुआ है, तो ये भी बहुत कंफर्टेबल है फॉर समर इस तरह से। और इसमें एक ब्लू फिरोजी के एजिंग डाली है थोड़ी सी स्टाइलाइज करने के लिए। ये पजामाज हैं, बहुत इन है, पाकिस्तानी पैंट्स भी इन्हें कहा जाता है। और फिर इसको यूनिक बनाने के लिए हमने ये किया है, हमने कलमकारी का पैच लगा दिया है बुद्धा का, तो एक कंटेम्प्रेरी एलिमेंट आ गया है। तो फिर हमने जैसे इक्कत बहुत इन है अभी सारा कंट्री, सारे देश में, सारे वर्ल्ड में, तो ये इक्कत, इक्कत का ये प्लाजो बनाया है हमने। ये हमारा फेमस प्लस साइन है, पर ये कम्प्लीटली हैंड वोवन है और कॉटन का है। इसका काउंट टू बाई एटी है और बहुत ही कंफर्टेबल है। तो इसका भी ड्रेप अच्छा है, कॉटन अच्छा है, तो उसका फॉल अच्छा है।
ये
इस पीस की बात करें क्योंकि ये दूर से बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है और एकदम से eye catching, eye catchy element इस प्लाजो में मुझे लग रहा है।
हाँ, ये है प्लीटेड, तो इसमें धोती का भी लुक आता है, प्लाजो का कंफर्ट है और ये सॉफ्ट कॉटन मलमल है, इसमें डिस्चार्ज प्रिंट किया गया है और बहुत ही कंफर्टेबल और ड्रेप इसका बहुत ही अच्छा है।
एक और पीस जो मुझे बहुत खूबसूरत लग रहा है,
ये मेरा फेवरेट कलर है, <laughs> गोल्ड कलर है और मतलब ये पहनने से बहुत ही सुंदर लगता है और ये भी हमने जॉर्जेट में बनाया है। इसकी ड्रेप, इसका जो फॉल, इसका इस एकदम लाजवाब है इसका तो।
बिल्कुल, तो ऐसे बहुत सारे प्लाजोज़ आपको दिख जाएंगे और जैसा कि अभी अनुराधा ने भी बताया कि सबके अलग-अलग डिज़ाइंस हैं, अलग-अलग, अ, सबका स्टाइल है और साथ ही साथ अलग-अलग लुक भी इसमें आपको मिलेगा। बहुत सारे कलेक्शन है। Anuradha, thank you so much.
Thank you, thank you so much.
So अगर आप भी चाहें तो इस प्लाजोज़ को बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप इनको ऑप्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिए कि समर्स के हिसाब से आप जो भी टॉप कैरी कर रहे हैं उस हिसाब से आप प्लाजो को मैच कर सकते हैं। अ, कई प्लाजोज़ हैं जो सिर्फ पूरे, अ, ऊपर से नीचे तक, अ, आप उसमें डिज़ाइन देखेंगे और कुछ प्लाजोज़ हैं जो प्लेन होंगे। तो आप अपने टॉप जो भी चूज़ करें उस हिसाब से आप प्लाजो चूज़ कीजिए और बहुत ही casual look, summer look, comfortable look और ट्रेंडी लुक को ऑप्ट कीजिए।
अब आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है, झटपट ये बता देते हैं, इसका वक्त आ गया है। क्या बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही, सेहत खराब होती जा रही है? किसी तालाब जहां पे मछलियां हो उनको शुक्रवार से शुक्रवार तक आटे की गोलियां शक्कर मिलाकर खिला दीजिए। रोज लगभग 125 ग्राम गोलियां होनी चाहिए। बीमारी ठीक होने लगेगी, लेकिन ध्यान रहे डॉक्टर का इलाज कराते रहें, साथ में उपाय कर सकते हैं। एस्ट्रो स्पेशल का वक्त हो गया है। ये वही समय है जब आप और हम मिलते हैं, बातचीत करते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स को सुलझाते हैं। आज आपको देती हूँ खास टिप जो है गायत्री माँ से रिलेटेड। गायत्री मंत्र का जाप आप आज तो जरूर कीजिएगा, लेकिन आज एक खास काम और कर सकते हैं। गायत्री मंत्र आपके जीवन में आपको क्लैरिटी देता है। किसी भी चीज में अगर आपकी डिसीजन मेकिंग वीक है, आपको रास्ता नहीं सूझता, माइंड कंफ्यूज रहता है, चिड़चिड़ापन, गुस्सा, ये सारी परेशानियां हैं, तो आज एक वाइट पेपर पर, वाइट पेपर पर सिल्वर या ब्लू इंक से गायत्री मंत्र को अपनी हैंडराइटिंग में लिखिए। लिखने के बाद इसको नॉर्थ ईस्ट यानी कि ईशान कोण में चिपका दीजिए। गायत्री मंत्र में इतनी पावर है कि जहां पर लिख देंगे स्पेस प्रोग्रामिंग शुरू हो जाएगी और धीरे-धीरे आपके घर का माहौल बदलने लगेगा। गायत्री मंत्र के ऊपर अगर आप ट्यूबलाइट के नीचे, सपोज आपके घर में नॉर्थ ईस्ट में ट्यूबलाइट लगी हुई है या बल्ब लगा हुआ है, उसके नीचे लगा देते हैं कि बल्ब की या ट्यूबलाइट की रोशनी इसके ऊपर या नीचे पड़े, इस चीज को आप देखिए तो आपके जीवन का अंधेरा जल्द दूर होगा। आज के दिन ये उपाय जरूर करें।
आज तो बार बार गायत्री मंत्र सुनने का मन कर रहा है और आज सुनना भी चाहिए। तो चलिए अब आपको गायत्री मंत्र का मतलब क्या है और इसकी महिमा क्या है ये बता देती हूँ। आपको भी पता होना चाहिए, अपने बच्चों को भी जरूर बताएं। जब किसी चीज का लॉजिक पता होता है तभी हम संस्कारों को बड़े अच्छे से अडेप्ट कर पाते हैं और वो हमें सुख भी देते हैं। ये जान लीजिए और अपने बच्चों के अंदर भी यही लॉजिक संस्कारों के थ्रू डालिए। मान्यता यह है कि माँ गायत्री की उपासना करने वाले साधक की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं और उसे किसी भी चीज की कमी नहीं होती। गायत्री मंत्र के जाप से सब कुछ प्राप्त हो सकता है। असल में क्या है कि जो भी लोग गायत्री माँ की पूजा करते हैं, विधि के साथ करते हैं, उनके चारों ओर रक्षा कवच सा बन जाता है। कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाता, लेकिन आपको सही तरीके से गायत्री मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, उसमें गलती नहीं होनी चाहिए। योग पद्धति में माँ गायत्री मंत्र का उच्चारण किया जाता है। गीता में भगवान कृष्ण ने योगरूढ़ पद्धति के बारे में बताया है। इसमें गायत्री मंत्र और ओम मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। देखिए, ओम का उच्चारण तीन चरणों में होना चाहिए। कैसे, मैं आपको करके दिखाती हूँ। जब पहले आप सांस भरते हैं तो आपके नेवल के आसपास, आपके नाभि से ओ की आवाज आए। धीरे धीरे आपकी चेस्ट पर जब वो वॉइस वाइब्रेशन जाए तो ऊ की आवाज आए, और जब आपके ब्रेन में वाइब्रेट करे तो म। आप इस तरीके से ओम का जाप करेंगे। देखिए कैसे। पहले लंबी गहरी सांस भरिए। ओ। इस तरीके से आपको जाप करना है। सीधा ओम की बजाय अगर अपने तीन पार्ट्स पर आप इन वॉइस की वाइब्रेशंस को ब्रेक करेंगे तो आपको कई गुना ज्यादा इफेक्ट इंस्टेंटली फील होगा। कर कर देखिए। अब देखा आपने कैसे आपको जाप करना है। भक्तों को रोज माँ गायत्री उपासना का जाप करना चाहिए। आपको तो मालूम ही है, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ये मंत्र है, लेकिन इसका अर्थ क्या है आज गायत्री जयंती पर जरूर जान लीजिए। बहुत आराम से बताऊंगी, सुन लीजिएगा। हे ईश्वर, मेरे प्राण स्वरूप, दुख नाशक, सुख स्वरूप, श्रेष्ठ, तेजस्वी, पाप नाशक, देव स्वरूप परमात्मा, हम आपको अंतरात्मा में धारण करते हैं। आप हमारी बल, बुद्धि, विद्या को सही मार्ग से प्रेरित करें। मंत्र का अर्थ पता होने के बाद आपको इसका जाप करने में बहुत आसानी भी होगी और ज्यादा अच्छा भी लगेगा। अब आपको इस मंत्र की महिमा बता देती हूँ।
माँ गायत्री को वेद माता कहा जाता है। इस मंत्र और माँ गायत्री देवी का वर्णन विश्वामित्र ने किया था। विश्वामित्र ने ऋग्वेद में इस मंत्र को लिखा है। ये मंत्र माँ गायत्री को समर्पित है, जो वेदों की माता है। माँ गायत्री की महिमा चारों वेदों में है। ऐसी मान्यता है कि जो फल ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अध्ययन से प्राप्त होता है, गायत्री मंत्र पढ़ने से, इसका जाप करने से एक समान फल प्राप्त होता है। अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त हो गया है। क्या लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा बनाए रखना चाहते हैं? सुबह उठकर बिना हाथ मुंह धोए एक नारियल को बड़े पत्थर के साथ बांधकर किसी नदी या तालाब में रस्सी के सहारे डुबो दें। डुबोते समय यह प्रार्थना करें कि हे नारियल, मैं शाम का को मतलब इवनिंग में फिर आऊंगा, आपको लक्ष्मी जी के साथ ले जाऊंगा। सूर्यास्त के बाद नारियल को वापस ले आएं, जहां भी पैसा रखते हैं वहां पे रख दें। पैसे की तंगी दूर होने लगेगी, माँ लक्ष्मी की कृपा मिलेगी। वक्त हो गया है आज के हमारे पहले व्यूअर से बातचीत करने का। हमारे एक दर्शक पिंकी ने अपने हाथ और हैंडराइटिंग का Video हमें भेजा है। पिंकी पढ़ाई में ध्यान नहीं लगा रही, पढ़ते समय दिमाग भटक जाता है, याद किया हुआ भूल जाती हैं। पिंकी अपने आई के ऊपर डॉट्स को बनाना भूले नहीं, उसको प्रिसाइज बनाएं और डेली जॉइंट आईज बनाएं और उसके ऊपर डॉट लगाएं। इसको रोज 10 मिनट तक प्रैक्टिस करें। With in 40 to 45 days आपके ब्रेन की प्रोग्रामिंग चेंज हो जाएगी। और पढ़ने से पहले लैवेंडर ऑयल को कान के पीछे लगाकर फिर पढ़ने बैठें। इससे जितनी देर भी पढ़ेंगी मेमोरी में स्टोर होता जाएगा। आप भी फेसबुक पर अपने इश्यूज हमें भेजिए, Saas Bahu Family Guru से जुड़ जाइए, अपने इश्यूज भेजिए और शो देखते रहिए। फेसबुक पर दर्शक शिखा श्रीवास्तव ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। शिखा उपाय जानना चाहती हैं जिससे पति शिखा के परिवार वालों की रिस्पेक्ट करें। बहुत अच्छा सवाल है, आप लोगों के भी काम आएगा। आपके पति आपके पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करें, इसलिए अपने पेरेंट्स के घर से चावल ले आइए। चावल साबुत और अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए, बड़े दाने। इसको नॉर्थ वेस्ट में रखें अपने परिवार वालों की फोटो के साथ और अपने बेडरूम में या अपने घर के नॉर्थ वेस्ट में सफेद पोटली में बांधकर रख दीजिए। और फिर उसके 21 दिन बाद अपने हस्बैंड से कहिए कि ससुराल चलते हैं, वहां पर आपके पेरेंट्स चावल जरूर परोसे सफेद रंग के, और देखिए कैसे चीजें सुधरने लगेंगी। अब आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त आ गया है। क्या आपकी दुकान में कस्टमर्स या क्लाइंट्स नहीं आते? आप बगल वाली दुकान में अगर भीड़ लगी रहती है, आसपास सिमिलर नेचर ऑफ वर्क की दुकान में भीड़ लगी रहती है, तो वृद्धि के लिए दो गोमती चक्र लेकर आएं। उसके बाद उसे बांधकर ऊपर चौखट पर लटका दें और ग्राहक उसके नीचे से निकले तो आपका कारोबार भी बढ़ता जाएगा।
कल मैं आपको सौ रुपए से भी कम खर्च करके सुंदर बनाने वाली टिप दूंगी और आपकी जिंदगी संवारने वाले उपाय भी होंगे। अभी चलती हूँ, ख्याल रखिए। Bye bye, take care.